चलिए जान लेते हैं उत्तर प्रदेश की आज की सभी ताजा बड़ी महत्वपूर्ण सिलेक्टेड और काम की खबरों को केवल एक वीडियो में। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई अन्य खबरें देखने की जरूरत नहीं होगी। बता दें कि अभी भी सीएम योगी आदित्यनाथ ने पांच बड़ी घोषणा बड़े ऐलान कर दिए हैं। साथ ही यूपी के सभी पचहत्तर जिलों की आज की महत्वपूर्ण खबरों की जानकारी देंगे। अगर आप किसी और राज्य से हैं तो इस वीडियो को न देखें, लेकिन यूपी से हैं तो लाइक करके बताएं आप किस जिले से हैं और एकदम इत्मीनान से सभी खबरों को जरूर जान लें। उत्तर प्रदेश में बदायूं कांड के आरोपी जावेद पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित, वारदात के बाद से है फरार। जी हां, आपको बता दें कि यूपी पुलिस ने बदायूं कांड के आरोपी जावेद पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित किया है, जो फिलहाल इस मामले में फरार है। बता दें कि दोहरे कांड का मुख्य आरोपी साजिद घटना के कुछ ही देर बाद एनकाउंटर में ढेर कर दिया गया, जबकि दूसरे आरोपी जावेद की तलाश जारी है। अब यूपी पुलिस ने उसकी गिरफ्तारी पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित कर दिया है। बता दें कि साजिद पुलिस एनकाउंटर में ढेर कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश में akhilesh यादव को बड़ा झटका, पल्लवी पटेल की बगावत, बिना बताए तीन सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान। जी हां, आपको बता दें कि यूपी में इंडी गठबंधन में सीट बंटवारे को लेकर समाजवादी पार्टी और अपना दल कमेरावादी में फूट पड़ गई है। पार्टी के कार्यवाहक अध्यक्ष पल्लवी पटेल ने बगावती रुख अपना लिया। उन्होंने सपा प्रमुख akhilesh यादव को बिना बताए अपनी पसंद के तीन सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। पल्लवी पटेल ने कहा कि इंडी गठबंधन के तहत हमें फूलपुर, मिर्जापुर और कौशाम्बी सीटें चाहिए। अब गठबंधन तय करेगा कि हमने जो सीटें मांगी हैं वह देगा या नहीं। उत्तर प्रदेश में होली की सुरक्षा के लिए और इक्यावन कंपनी पी ए सी तैनात, संवेदनशील जिलों में रहेंगी अतिरिक्त सतर्कता। जी हां, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनाव के दौरान होली के मौके पर शांति व्यवस्था कायम रखने के लिए पुलिस विशेष प्रबंध कर रही है। डी जी पी मुख्यालय के निर्देश पर इकसठ जिलों में कानून व्यवस्था व रेलवे स्टेशनों पर सुरक्षा के लिए और इक्यावन कंपनी पी ए सी तैनात की गई है। होली को देखते हुए बाईस से सत्ताईस मार्च तक पी ए सी कर्मियों को मुस्तैद किए जाने का निर्देश दिया गया है। विशेषकर संवेदनशील जिलों में अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती की जा रही है। डी जी पी मुख्यालय स्तर से अति संवेदनशील व संवेदनशील होलिका दहन स्थलों को भी सूचीबद्ध कराया जा रहा है। यूपी में सपा की पांचवी लिस्ट में छह नामों का हुआ ऐलान, संभल से बर्क के पोते को उतारा, मिर्जापुर से राजेंद्र एस बिंद। दरअसल आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी ने लोकसभा चुनाव के लिए प्रत्याशियों की पांचवी लिस्ट जारी कर दी। इसमें छह नाम हैं। संभल से शफीकुर रहमान बर्क के पोते जियाउर रहमान बर्क, बागपत से मनोज चौधरी, पीलीभीत से पूर्व मंत्री भगवत शरण गंगवार, मिर्जापुर से राजेंद्र एस बिंद और घोसी से राजीव राव को टिकट दिया गया है। वहीं आपको बता दें कि गौतम बुद्ध नगर नोएडा से सपा ने कैंडिडेट बदल दिया। यहां से सपा ने अब राहुल अबाना को उम्मीदवार बनाया है। इससे पहले पूर्व सांसद डॉक्टर महेंद्र सिंह नागर को टिकट दिया था। उत्तर प्रदेश के दो सौ चौवन मंडलों में होंगे शक्ति मिलन कार्यक्रम। राहुल गांधी के शक्ति विरोधी बयान के बाद भाजपा कानपुर बुंदेलखंड के हर बूथ पर करेगी नौ कन्याओं का पूजन। जी हां, आपको बता दें कि शक्ति सनातन संस्कृति को डेंगू मलेरिया कहने वाले इंडी गठबंधन के नेताओं को देश मात्र शक्ति सबक सिखाने के लिए तैयार बैठी है। राहुल गांधी के शक्ति विरोधी बयान का हम भी शक्ति अभियान से जवाब देंगे। दो सौ चौवन मंडलों में शक्ति होली मिलन कार्यक्रम किए जाएंगे।
आपको बता दें कि आज से शुरू होने वाला यह अभियान चौबीस अप्रैल तक चलने वाला है। कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्र के अध्यक्ष प्रकाश पाल ने महिला मोर्चा के क्षेत्रीय बैठक में यह बातें कही। इस दौरान तय हुआ कि भाजपा के प्रत्येक बूथ पर नौ कन्याओं का पूजन भी किया जाएगा। उत्तर प्रदेश में वरुण गांधी ने पीलीभीत से नामांकन पर्चा खरीदा। भाजपा जितिन प्रसाद को दे सकती है टिकट, akhilesh बोले वरुण से मेरा कोई संपर्क नहीं। जी हां, आपको बता दें कि सात चरणों में हो रहे लोकसभा चुनाव के पहले चरण का बिगुल बज गया। पश्चिम उत्तर प्रदेश की आठ सीटों के लिए हो रहे पहले चरण के चुनाव की अधिसूचना जारी कर दी गई है। इसके साथ ही पहले चरण की सीटों का नामांकन की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। नामांकन सत्ताईस मार्च तक होंगे। उन्नीस अप्रैल को इन सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे। टिकट कटने की अफवाहों के बीच पीलीभीत के भाजपा सांसद वरुण गांधी ने नामांकन खरीदा है। चर्चा है कि वरुण निर्दलीय चुनाव लड़ सकते हैं। वरुण के निजी सचिव कमलकांत दिल्ली से आए थे और नामांकन पर्चे के चार सेट खरीद कर वापस दिल्ली गए हैं। हालांकि akhilesh यादव ने साफ कहा है कि उनका उनसे कोई संपर्क नहीं है, तो हो सकता है निर्दलीय चुनाव लड़े। उत्तर प्रदेश में अब जे ई या लाइनमैन को नहीं मिलेगा शटडाउन, बिजली निगम ने नियम बदले, यह है वजह। जी हां, लोगों को चौबीस घंटे बिजली आपूर्ति उपलब्ध कराने के लिए बिजली निगम ने शटडाउन लेने और देने की प्रक्रिया में बड़ा बदलाव किया। अब क्षेत्र के जे ई या फिर लाइनमैन बिजली काटने और जोड़ने के नाम पर शटडाउन नहीं ले पाएंगे। शटडाउन के लिए निगम ने क्षेत्र के एस डी ओ से लेकर अधिशासी अभियंता और अधीक्षण अभियंताओं को जिम्मेदारी सौंपी है। पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के अधीक्षण अभियंता एल बी सिंह ने बताया कि शहरी और औद्योगिक क्षेत्र में चौबीस घंटे बिजली आपूर्ति के लिए नियम में बदलाव किए गए हैं। रोस्टर के अनुसार उपभोक्ताओं को बिजली उपलब्ध कराई जाएगी। इसके लिए शटडाउन लेने और देने की प्रक्रिया में बदलाव किया गया है। उत्तर प्रदेश में अमरोहा सांसद कुंवर दानिश अली कांग्रेस में शामिल, बसपा सुप्रीमो ने पार्टी से कर दिया था निष्कासित, पवन खेड़ा ने दिलाई सदस्यता। जी हां, अमरोहा के बसपा सांसद कुंवर दानिश अली ने आज कांग्रेस ज्वाइन कर ली। कुंवर दानिश अली ने खुद यह जानकारी अपने ट्विटर हैंडल से ट्वीट करके दी है। उधर माना जा रहा है कि दानिश अली अमरोहा से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं। फिलहाल दानिश अली के कांग्रेस में शामिल होने के बाद अमरोहा की राजनीति में हलचल मच गई है। आपको बता दें कि दानिश अली दो हजार उन्नीस लोकसभा चुनाव में बसपा के टिकट पर अमरोहा से सांसद बने थे, लेकिन कुछ दिन पहले बसपा सुप्रीमो मायावती ने उन्हें पार्टी से निष्कासित कर दिया, जिसके बाद कांग्रेस में जाने की चर्चाएं तेज थी। यूपी में सेल्फ हेल्प ग्रुप के माध्यम से हो रहा महिलाओं का सशक्तिकरण, दस लाख से अधिक दीदियां बनी लखपति। जी हां, आपको बता दें कि स्वयं सहायता समूह यानी सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी महिलाओं में लखपति बनने के ललक अब आंकड़ों की जुबानी भी बयां हो रही है। उत्तर प्रदेश में एस एच जी से जुड़ी दस लाख पैंतालीस हजार महिलाएं लखपति की श्रेणी में आ चुकी हैं, जबकि अठारह लाख सैंतालीस हजार इस कतार में खड़ी दिखाई दे रही हैं। जाहिर है देश भर के तर्ज पर प्रदेश में भी लखपति दीदी मिशन को सफल बनाने की कोशिशों के परिणाम बेहतर दिख रहे हैं। आर्थिक मोर्चे पर ग्रामीण महिलाओं को मिल रही सफलता आधी आबादी को उत्साहित कर रही है। आपके यहाँ कोई सक्सेस हुआ क्या? कमेंट करें।
यूपी में दो हज़ार दस से पहले नियुक्त सहायक अध्यापकों को मिली बड़ी राहत, अब टीटी पास करना अनिवार्य नहीं। जी हां, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक महत्वपूर्ण आदेश में कहा है कि तेईस अगस्त दो हज़ार दस से पूर्व सहायक अध्यापक के पद पर नियुक्त हुए अध्यापकों को जूनियर हाई स्कूल में प्रोन्नत करने के लिए टेट उत्तीर्ण करना अनिवार्य नहीं है। कोर्ट के इस निर्णय के बाद प्राथमिक विद्यालयों में नियुक्त उन सहायक अध्यापकों के जूनियर हाई स्कूल में प्रोन्नति का रास्ता साफ हो गया है जिनकी नियुक्ति तेईस अगस्त दो हज़ार दस से पूर्व हुई थी। यह आदेश न्यायमूर्ति सौरभ श्याम शमशेरी ने शिव कुमार पांडे व दर्जनों अन्य याचिकाओं पर एक साथ सुनवाई करते हुए दिया। प्राथमिक विद्यालयों में कार्यरत सहायक अध्यापकों ने यह कहते हुए हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी कि राज्य सरकार ने उनके प्राथमिक विद्यालयों से उच्च प्राथमिक विद्यालयों में प्रोन्नति इस आधार पर रोक दी है कि वे सीनियर टेट में उत्तीर्ण नहीं है। उत्तर प्रदेश में कृष्णकूप मामले में शाही ईदगाह कमेटी से मांगी आपत्ति, होली से पहले हिंदू पक्ष करता है पूजा, अब एक अप्रैल को होगी सुनवाई। जी हां, श्री कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह विवाद मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट में पूरे दिन सुनवाई हुई। शाही ईदगाह कमेटी के वकीलों की तरफ से कोर्ट में बहस की गई। कुल अठारह अलग अलग याचिकाओं को एक साथ क्लब करके हाईकोर्ट सुनवाई कर रहा है। शाही ईदगाह की सीढ़ियों के पास मौजूद कृष्णकूप की पूजा की अनुमति मामले में भी इलाहाबाद हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। हिंदू पक्ष का कहना है कि कृष्णकूप की पूजा वर्षों से हिंदू समुदाय करता आ रहा है, इसलिए उन्हें कृष्णकूप पूजा करने की अनुमति दी जाए। इस दौरान हिंदू पक्ष की तरफ से पूजा संबंधित तस्वीरें पेन ड्राइव के जरिए शाही ईदगाह कमेटी के वकीलों को भी दी गई है, जिस पर शाही ईदगाह कमेटी के वकीलों ने आपत्ति दाखिल करने के लिए कोर्ट से समय मांगा और एक अप्रैल का समय दिया गया है। यूपी के बदायूं में डबल कांड पर शुरू हुई राजनीति, पीड़ित परिवार के घर लगा सियासी नेताओं का तांता, मंत्री लेकर सांसद विधायक सब पहुंचे। जी हां, आपको बता दें कि बदायूं के दो मासूमों के कांड के मामले में जहां पीड़ित परिवार पर दुखों का पहाड़ टूटा है, वहीं सियासी नेता अपनी नेतागिरी चमकाने में जुट गए हैं। पीड़ित परिवार को सांत्वना देने के लिए जनप्रतिनिधि पहुंच रहे हैं। परिवार से बातचीत कर पूरी मदद का आश्वासन दिया जा रहा है। वहीं सपा के मीडिया सेल के एक्स हैंडल पर किए गए ट्वीट पर भाजपाइयों ने निंदा जताई है। सपा के मीडिया सेल के हैंडल पर लिखा है कि बदायूं की घटना पूरी तरह से कानून व्यवस्था का फेल्योर है, जिसे सांप्रदायिक आधार देकर भाजपा सियासी फायदा उठाने का प्रयास कर रही है। उत्तर प्रदेश में जिले में चलेगा योगी का बुलडोजर, नियम ताक पर रखकर हो रहा कॉलोनियों का निर्माण। जी हां, आपको बता दें कि कस्बे में मेरठ विकास प्राधिकरण यानी मेडा की सीमा में बिना मानचित्र व नियमों को ताक पर रखकर बन रही कॉलोनियों पर जल्द ही बुलडोजर चलाया जाएगा। प्राधिकरण अधिकारियों ने इसके लिए योजना बनानी शुरू कर दी है। अधिकारियों का कहना है कि जल्द ही ऐसी कॉलोनियों पर कार्रवाई होगी, क्योंकि गत दिनों कार्रवाई के दौरान ग्रामीणों ने नवाबगढ़ी व मेरठ नानू रोड पर निर्माणाधीन अवैध कॉलोनियों की शिकायत की थी। उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनाव से पहले एक सौ सत्तावन करोड़ की नकदी, अवैध शराब व अन्य सामग्री जब्त, आदर्श आचार संहिता का कड़ाई से पालन शुरू। जी हां, आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के तिथियों की घोषणा के साथ ही आदर्श आचार संहिता को लेकर बरती जाने वाली सख्ती के परिणाम भी दिखाई देने लगे हैं। इस क्रम में अब तक एक सौ सत्तावन करोड़ तैंतीस लाख की नकदी, अवैध शराब व ड्रग्स जब्त की गई है। वहीं सार्वजनिक और निजी स्थानों से कुल बीस लाख छियासी हजार प्रचार प्रसार सामग्री को हटाया गया है। भाषण एवं अन्य मामलों को लेकर चार एफ I R भी दर्ज की गई है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी नवदीप रिणवा ने बताया कि पुलिस, आयकर, आबकारी व अन्य विभागों द्वारा आदर्श आचार संहिता का प्रभावी तरीके से अनुपालन कराया जा रहा है। यूपी में गिरफ्तारी से बचने के लिए हाईकोर्ट पहुंचा बवाल का मास्टरमाइंड तौकीर रजा, जज बोले ट्रायल कोर्ट में करे सरेंडर। जी हां, बरेली दो हज़ार दस में हुए बवाल के केस की सुनवाई में फास्ट ट्रैक प्रथम के जज रवि कुमार दिवाकर की कोर्ट ने मौलाना तौकीर रजा को मुख्य आरोपी मानते हुए गिरफ्तारी वारंट जारी किए हैं। इस पर तौकीर ने बचने को हाईकोर्ट की शरण ली, मगर हाईकोर्ट ने भी अपने आदेश में मौलाना को बरेली ट्रायल कोर्ट में ही सरेंडर करने का आदेश दे दिया है। जुलूसे मोहम्मदी के दौरान दो मार्च दो हजार दस को बवाल हुआ था। इसमें पुलिस अफसर और कर्मचारी भी घायल हुए थे। दो मार्च दो हज़ार दस को एक सौ अठहत्तर नामजद समेत हजारों बवालियों के खिलाफ थाना प्रेमनगर में रिपोर्ट दर्ज की गई थी। विवेचना में मौलाना तौकीर रजा खान का नाम प्रकाश में आया था। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में भाभी से झगड़ा होने पर बुआ ने दो भतीजों को मारा, परिवार में मचा कोहराम। जी हां, आपको बता दें कि मेजा थाना क्षेत्र के हरगढ़ गांव में एक बड़ी घटना सामने आई है। जी हां, भाभी से झगड़ा होने पर आक्रोशित होकर महिला ने अपने भाई के दो बेटे को घाट उतार दिया। महिला मानसिक रूप से बीमार बताई जा रही है। उसने दोनों बच्चों के सिर पर पटरे से प्रहार किया। तो आप भी ऐसे सनकी लोगों से थोड़ा दूर रहें। उत्तर प्रदेश के बदायूं कांड में विनोद के पूरे परिवार को मिटाने आया था साजिश, पड़ोसी पकड़कर न खींचते तो संगीता और पीयूष भी नहीं रहते। जी हां, आपको बता दें कि बदायूं शहर की बाबा कॉलोनी में दो बच्चों के कांड करने वाला साजिश पूरे परिवार को मिटाने की तैयारी में आया था। मोहल्ले वालों के मुताबिक जब वो कांड करके नीचे उतर रहा था तब आसपास के कई लोग ठेकेदार के घर के सामने पहुंच गए। जब उन्होंने आरोपी के हाथ में बड़ा सा चाकू देखा तो उन्होंने आनन फानन ठेकेदार की पत्नी संगीता और मझले बेटे पीयूष को हाथ पकड़कर घर के बाहर खींच लिया, लेकिन इस बीच साजिद भी भाग निकला। उत्तर प्रदेश में अमरमणि त्रिपाठी की मुश्किलें बरकरार, कोर्ट ने सुरक्षित रखा फैसला। दरअसल आपको बता दें कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एम पी एम एल ए विशेष अदालत बस्ती से गैंगस्टर केस में जारी गैर जमानती वारंट के खिलाफ अमरमणि त्रिपाठी की याचिका पर बहस पूरी होने के बाद निर्णय सुरक्षित कर लिया। प्रकरण की सुनवाई न्यायमूर्ति संजय कुमार सिंह की बेंच कर रही है। वर्ष दो हज़ार दो में हुए अपहरण मामले में स्पेशल कोर्ट ने हाजिर नहीं होने पर अमरमणि त्रिपाठी के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया है। याचिका में इसे चुनौती दी गई है। याचिका कहना है कि वह अपहरण के मूल केस में जमानत पर है। उत्तर प्रदेश में उद्योग और स्टार्टअप हुआ आसान, सरकार ने फीस कर दी खत्म। जी हां, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग लगाने वाले, प्लेस पार्क बनाने वाले उद्यमियों को शासन ने बड़ी राहत दी है। कृषि भूमि पर उद्योग लगाने के लिए अब इन्हें प्राधिकरणों को भू उपयोग परिवर्तन शुल्क नहीं देना होगा। आवास विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। इससे उद्योगों को बढ़ावा मिलेगा। स्टार्टअप के लिए युवाओं को कम निवेश करना होगा। प्रदेश सरकार एम एस एम ई पार्कों, इंडस्ट्री के लिए पहले उद्यमियों को कृषि भूमि खरीदने के बाद भू उपयोग बदलने के लिए प्राधिकरणों को काफी शुल्क देना पड़ता था, जो कि करोड़ों में होता था। अब भू उपयोग परिवर्तन शुल्क को शून्य कर दिया गया है।
उत्तर प्रदेश में सोशल मीडिया अकाउंट खोलेगा एल्विश का सच, रेव पार्टी का हैंडलर कौन, I T expert कर रहे हैं डेटा रिकवर, दो और आरोपी गिरफ्तार। जी हां, यूट्यूबर एल्विश यादव केस में नोएडा पुलिस कोई लूप होल नहीं छोड़ना चाहती है, इसलिए अब उसके social media account Facebook, Instagram, X और यूट्यूब की जांच हो रही है। इससे जो साक्ष्य मिलेंगे उसको केस डायरी में नोट किया जाएगा, इसके बाद चार्जशीट फाइल की जाएगी। वहीं वकीलों की हड़ताल के चलते आज भी एल्विश यादव को जेल में ही रहना पड़ा। उसे क्वारंटीन सेल से हटाकर हाई सिक्योरिटी सेल में ट्रांसफर कर दिया गया है। पुलिस सोर्स के मुताबिक एल्विश पर धारा सत्ताईस ए में केस दर्ज हुआ है, जिसमें जमानत मिलना आसान नहीं होता है। उत्तर प्रदेश में बदायूं में दोहरा कांड, akhilesh यादव बोले पुलिस काम करती तो रोकी बचाई जा सकती थी दो भाइयों की जान। जी हां, आपको बता दें कि सपा अध्यक्ष akhilesh यादव ने बदायूं में हुए दोहरे कांड पर कहा कि राज्य में कानून व्यवस्था बेहाल है, अगर पुलिस ठीक से काम करती तो दोनों भाइयों की जान बचाई जा सकती थी। उन्होंने कहा कि देवरिया में हुई घटना में सरकार ने तीस अधिकारियों को निलंबित किया था, वहां भी वारदात के बाद ही कार्रवाई की गई, यहाँ पर भी लापरवाही की गई है। बता दें कि बीते वर्ष देवरिया के फतेहपुर गाँव में जमीन के मामले में जो कांड हुआ तो तो आपको याद होगा ही। उत्तर प्रदेश में बोले मोदी को एक सौ चारवीं गाली दी है, संजय राउत के औरंगजेब वाले बयान पर पीएम मोदी का विपक्ष पर तंज। जी हां, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि उनकी सरकार इन दिनों पिछले दस वर्षों का अपना रिपोर्ट कार्ड लोगों के समक्ष पेश कर रही है और अपने अगले कार्यकाल के लिए सौ दिन की योजना बना रही है। वहीं दूसरी तरफ विपक्षी दल उन्हें गालियां देने में व्यस्त है। उन्होंने कहा कि आज विपक्ष ने मोदी को एक सौ चारवीं गाली दी, औरंगजेब से नवाजा। पीएम मोदी ने कहा चुनाव का मौसम है, सरगर्मियां है, डिबेट का माहौल बना हुआ है। मैं मानता हूं कि लोकतंत्र की यही खूबसूरती है। देश में भी चुनाव प्रचार जोर पकड़ रहा है। सरकार अपने दस साल के कामकाज का रिपोर्ट कार्ड रख रही है। हम अगले पच्चीस साल का रोड मैप बना रहे हैं और अपने तीसरे टर्म के पहले सौ दिन का प्लान भी कर रहे हैं। आपको क्या लगता है इस बार पीएम मोदी जीतेंगे या नहीं, कमेंट जरूर करें। उत्तर प्रदेश में प्रेमानंद जी महाराज से मिलने पहुंची भारतीय महिला क्रिकेट टीम, लिया आशीर्वाद। जी हां, आपको बता दें कि तीर्थ नगरी मथुरा के वृंदावन में भारतीय महिला क्रिकेट टीम पहुंची। यहां पर टीम के सभी खिलाड़ी प्रेमानंद जी महाराज से मिलने उनके आश्रम पहुंचे। प्रेमानंद जी सभी से मिले, उनके साथ काफी देर तक धार्मिक चर्चाएं की, साथ ही उनके जीवन पथ पर संघर्ष आने पर धैर्यपूर्वक किस तरह आगे बढ़ा जाए इसके बारे में प्रेरित किया। खेल के माध्यम से दुनिया में देश का नाम सुविख्यात करने का आशीर्वाद दिया। जैसा कि वो सभी से कहते हैं कि हर किसी को नाम जप करना चाहिए, उन्होंने महिला खिलाड़ियों को भी अपने कर्तव्य के साथ नाम जप करने की सलाह दी। यूपी महंत नरेंद्र गिरी केस कोर्ट में पेश की गई ऑडियो वीडियो की पेन ड्राइव गवाह रविंद्रपुरी से कराई शिनाख्त। दरअसल जिला अदालत में बाघंबरी मठ के महंत नरेंद्र गिरी मामले में अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत रविंद्रपुरी गवाही के लिए पेश हुए। इस दौरान अभियोजन की ओर से नरेंद्र गिरी और आनंद गिरी के बीच हुई बातचीत का ऑडियो और वीडियो की पेन ड्राइव पेश की गई। इसकी रविंद्रपुरी से शिनाख्त कराई गई। इस मामले की अगली सुनवाई छब्बीस अप्रैल को होगी। मामले की सुनवाई अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश आर पी एस राणा की अदालत कर रही है। उत्तर प्रदेश में ई वी एम को लेकर झूठी सूचना फैलाई तो होगी कार्रवाई, इस नियम को हर हाल में करना होगा पालन।
दरअसल आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में उप जिला निर्वाचन अधिकारी विनीत सिंह ने कहा कि निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार सभी राजनीतिक दल आदर्श आचार संहिता का पूरी तरह से पालन करें। इसका उल्लंघन करने पर जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाई जाएगी। यदि किसी जगह पर आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन होता मिले तो कोई भी व्यक्ति जिला प्रशासन को ऑनलाइन सी विजिल ऐप पर या फोन पर खुद उपस्थित होकर प्रशासनिक अधिकारियों को सूचना दे सकता है। नाम गोपनीय रखा जाएगा। आपको बता दें कि इस दौरान कहा जा रहा है कि ई वी एम के बारे में अगर कोई भी भ्रामक जानकारी फैलाता है, फेक न्यूज फैलाता है तो उसके विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जाएगी। झूठी अफवाह फैलाने वालों को खैर नहीं होगी। तो आप भी कोई ऐसा वीडियो शेयर करने से बचें जिसमें ई वी एम को लेकर फेक न्यूज फैलाई गई हो। उत्तर प्रदेश में चुनाव के दौरान शराब तस्करी नहीं होगी आसान, पहली बार तीसरी आंख का इस्तेमाल। जी हां, लोकसभा चुनाव के दौरान उत्तर प्रदेश में शराब तस्करी रोकने के लिए पहली बार बॉर्डर वाले इलाकों पर बनाए गए चेक पोस्टों को सी सी टी वी से लैस किया गया है। प्रदेश के सभी दस आबकारी जोन में दूसरे राज्यों की सीमा सटे इलाकों में यह चेक पोस्ट बनाए गए हैं। इनकी निगरानी जिला स्तर से लेकर आबकारी मुख्यालय प्रयागराज से की जाएगी। कैमरों के I P address के जरिए आबकारी आयुक्त कभी भी इन चेक पोस्टों को लाइव देख सकेंगे। लोकसभा चुनाव देश भर में सात चरणों में होने को है। यूपी की सभी लोकसभा सीटों पर प्रथम चरण से लेकर अंतिम चरण तक वोट डाले जाने हैं। इसको लेकर चुनाव आयोग अवैध शराब के इस्तेमाल पर रोक की जोर दे रहा है। यूपी में मुलायम की मैनपुरी को भगवा उड़ाने को बेताब बीजेपी, फिर नए चेहरे पर दाव लगाने की तैयारी। जी हां, बीते दस सालों में यूपी की सियासत ने कई बदलाव देखे। तमाम सियासी किले दरक चुके हैं, दलों और नेताओं के गढ़ों में सेंध लग चुकी है। सिर्फ मुलायम की मैनपुरी और कांग्रेस की रायबरेली ऐसे हैं जिनका तिलिस्म अभी भाजपा नहीं तोड़ पाई है। भाजपा इस बार किसी तरह मुलायम की मैनपुरी को भगवा उड़ाने को बेताब है। इसके लिए फिर नए चेहरे पर दाव लगाने की तैयारी हो रही है। पार्टी की कोशिश किसी तरह सपा के एम वाई समीकरण तक समेटने की है। हालांकि यह लक्ष्य इतना आसान नहीं होगा। उत्तर प्रदेश में गंगा एक्सप्रेसवे किनारे आठ सौ पच्चीस किसानों की जमीन हो रही अधिग्रहित, चालीस प्रतिशत अधिग्रहण का काम हुआ पूरा। दरअसल आपको बता दें कि गंगा एक्सप्रेसवे किनारे औद्योगिक गलियारा विकसित करने के लिए किसान लगातार अपनी भूमि का बैनामा करा रहे हैं। जिला प्रशासन ने कुल पचासी हेक्टेयर भूमि का अधिग्रहण किसानों से सीधे जमीन की खरीद कर किया है। इस तरह से कुल दो सौ तेरह हेक्टेयर जमीन में चालीस प्रतिशत जमीन के अधिग्रहण की प्रक्रिया मेरठ में पूरी कर ली गई है। औद्योगिक गलियारे के लिए जमीन का अधिग्रहण करने में मेरठ जिला पहले नंबर पर है। उत्तर प्रदेश में अंतरिक्ष यात्रियों की सुरक्षा के लिए स्वदेशी पैराशूट बनाएगा भारत, इन खूबियों से होगा लैस, इन तीन देशों के पास है यह उपलब्धि। दरअसल आपको बता दें कि हमारा कानपुर बहुत आगे निकल रहा है। अमेरिका, रूस व चीन के बाद जल्दी भारत ऐसा देश होगा जो अपने अंतरिक्ष यात्रियों को स्वदेशी पैराशूट से लैस करके गगनयान मिशन में भेजेगा। पूरी दुनिया को इससे आत्मनिर्भर भारत का दम भी दिखेगा। इस वर्ष के अंत में या नए वर्ष की शुरुआत में इसरो मिशन को लॉन्च करने की तैयारी में है। अंतरिक्ष यात्रियों को सकुशल वापस लाने के लिए विशेष गगनयान स्पेस री एंट्री पैराशूट से लैस किया जाएगा। रक्षा मंत्रालय के टी पी एस यू की कंपनी टी सी एल कानपुर के उत्पादन इकाई फिरोजाबाद के हजरतपुर स्थित आयुध उपस्कर निर्माणी को विशेष पैराशूट बनाने का ऑर्डर मिला है।
उत्तर प्रदेश के कांग्रेस प्रत्याशियों के नाम पर मंथन आज तेईस मार्च को लखनऊ में होगा लोकसभा चुनाव को लेकर प्रशिक्षण शिविर। जी हां, सपा से गठबंधन के तहत कांग्रेस के हिस्से में आई सत्रह सीटों पर उम्मीदवारों की सूची गुरुवार को आने की संभावना है। पार्टी के सूत्रों के अनुसार दिल्ली में आज कांग्रेस की केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में उत्तर प्रदेश के प्रत्याशियों के नामों पर मंथन होगा। बैठक में प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे व प्रदेश अध्यक्ष अजय राय भी शामिल होंगे। माना जा रहा है कि बैठक के बाद कांग्रेस उत्तर प्रदेश के प्रत्याशियों की सूची जारी कर सकती है। कुछ कांग्रेस नेताओं का कहना है कि प्रत्याशियों की सूची दो या तीन किस्तों में जारी हो सकती है। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में तेज हवा संग बारिश से लौटी ठंड, वज्रपात से दो महिला समेत तीन लोग चल बसे। जी हां, झारखंड से लेकर असम तक बने ट्रफ लाइन के कारण यूपी के कई जिलों में मौसम ने करवट लिया और जैसा कि हमारा पूर्वानुमान था, पूर्वांचल में कई जिलों में बारिश देखने को मिली, उसके लिए एक लाख तो बनता है। अब आगे बताते हैं क्या होता है। आपको बता दें कि वाराणसी समेत कई जिलों में ओले भी गिरे, कई जगहों पर झमाझम बारिश देखने को मिली। वाराणसी, मिर्जापुर और सोनभद्र में ज्यादा ओले देखने को मिले तो आजमगढ़, बलिया, मऊ जिलों में लगभग कई घंटे तक बारिश हुई और बादल छाए रहे। मौसम विभाग ने कहा है कि आज भी कई इलाकों में बारिश हो सकते हैं, हालांकि तीव्रता उतनी नहीं रहेगी या कुछ जगहों पर बादल ही देखने को मिलेंगे। दोस्तों, हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, आप लाइक और शेयर नहीं कर सकते, प्लीज कर दीजिए, इसका कोई पैसा नहीं लगता, बस एक सेकंड लगेगा। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान दबा लें ऐसे रोज की ताजा खबरों के लिए।